मैंने सिर्फ ये लोगों को देने के लिए डोनेशन किया था, मगर अम, मुझे अच्छा लग रहा है, मेरे फ्रेंड्स बहुत खुश हैं कि अम, उनको भी मेरे से बहुत इंस्पिरेशन मिल रही है कि अगर मैं कुछ कर सकती हूँ तो मेरे फ्रेंड्स भी मेरे एज ग्रुप के ही हैं, तो वो भी कुछ कर सकते हैं।
Straight Line में आप सभी का स्वागत है। मेरे साथ है आज गुहिका सचदेव। ये एक छोटी सी बच्ची है जिनके, जिन्होंने एक इनिशिएटिव लिया है और चंद दिनों में एक लाख ग्यारह हज़ार कमा के कंट्रीब्यूशन लोगों से करवा के कोविड में जितने भी लोग थे जिनके मसले थे, जो अटके थे, जिनका गवर्नमेंट भी सपोर्ट नहीं कर पा रही थी, उनकी हेल्प करी है। बहुत से लोग हैं जिनके पास पावर है, जिनके पास पैसा है, पर वो फिर भी आगे नहीं आते मदद करने के लिए, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है जो आपके दिल से आती है। इसी सिलसिले में जानते हैं कि ऐसा कैसे इनके दिमाग में ये इनिशिएटिव आया, कैसे इन्होंने एक लाख ग्यारह हज़ार रुपये जमा करवाए, लोगों को कन्विंस किया, लोगों ने कंट्रीब्यूट किया, इंटरनेशनली भी काफ़ी फंडिंग आई, लोगों ने कंट्रीब्यूट किया। समझते हैं। Hi Guhika.
Hello.
So first of all जो आपने किया है बहुत ही अच्छा किया है। सबसे पहले जो आपको लोग देख रहे हैं, आप उन्हें थोड़ा सा स्टोरी में बताएं एग्जैक्टली आपके दिमाग में ये कैसे आया कि मुझे ऐसा करना है, इनिशिएटिव लेना है, कहाँ से दिमाग में ये आइडिया आया?
एक्चुअली अभी हम जैसे मेरी एज के जो बच्चे थे उनको इतना पता नहीं चला था कि ये हो क्या रहा है, मगर जब दिवाली पास आई तो मैंने देखा कि इस बारी कोई उन्होंने डेकोरेशंस नहीं की हैं, या पिछली बारी दिवाली का इतना ज़्यादा शोर था और इस बारी ऐसा कुछ नहीं था। तो जब मैंने देखा कि हम जैसे लोग जिन जिनके पास नीचे रहने के लिए एक हाउस है वो दिवाली सेलिब्रेट नहीं कर पा रहे हैं, तो जो लोग गरीब हैं, जो लोग सिर्फ अपना वन दिन का खाना खा सकते हैं, वो लोग कैसे दिवाली सेलिब्रेट तो दूर छोड़ो, अपने कोरोना वायरस का इलाज भी नहीं करवा पा रहे थे। तो कोरोना वायरस से उनको ठीक करने के लिए मैंने ये डोनेशन कलेक्ट की, क्योंकि मुझे लगा कि दिवाली का टाइम है और यहाँ पर ये लोग बीमार पड़े हुए हैं और मुझे देख के बहुत बुरा लगा, इसीलिए मैंने सोचा कि मैं खुद क्या कर सकती हूँ। और जब मैंने खुद इनिशिएटिव लिया तो मैंने ये देखा कि बहुत लोगों को उससे हेल्प हुई और मैं बहुत खुश हुई थी।
uh, क्या आपने किया, क्या आपने कैसे फंडिंग uh, जमा करी, लोगों ने कंट्रीब्यूट किया, ऐसा आपने क्या किया? मतलब आपके दिमाग में आइडिया आया बट then implement उसको आपने कैसे किया?
Actually I really like singing और मैंने एक सॉन्ग चूज़ किया था जो कोविड नाइन्टीन के लिए डेडिकेटेड था and it was in Punjabi. So मैंने एक वीडियो बनाई थी, उसमें हमने बैंक अकाउंट डिटेल्स दिए थे और मैंने एक सॉन्ग प्रेजेंट किया था कोविड नाइन्टीन के लिए और मैंने उसमें थोड़े क्लिप्स डाले थे कि लोग कैसे सफ़र कर रहे हैं, क्योंकि अब थोड़े लोगों को ये नहीं पता होगा कि रियल में एग्जैक्टली क्या हो रहा है और लोग कितना ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं। हम घर पे बैठे बैठे नहीं देख सकते कि उनकी सफ़रिंग क्या है। तो मैंने इस टॉपिक पे थोड़ा स्टडी किया और मैंने देखा कि लोग कैसे कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, उनको कैसी स्ट्रगल आ रही है। और मैंने वेब से थोड़े इमेजेस देखे और लोगों को ये इमोशनली हिट होना चाहिए कि उन लोगों के साथ क्या हो रहा है, उनको कितनी डिफ़िकल्टी आ रही है। इसीलिए मैंने एक वीडियो बनाई, उसमें मैंने क्लिप्स डाले ताकि लोगों को अंडरस्टैंड करे वो कि चल क्या रहा है।
तो आप कह रही हैं कि आपने वीडियो खुद से एडिट किया, खुद से अपने बलबूते पे, ओके।
हाँ जी।
सो आगे?
यस, तो uh, मैंने काइन मास्टर से वीडियो को एडिट किया था and then I sang a song along with it और फिर वो वीडियो हमने अपने रिलेटिव्स को भेजा ताकि लोग अवेयर होएँ कि I am collecting the donation and it will be provided to GMC Jammu.
सो uh, मतलब पहले दिन आपने फॉर एग्जांपल आज वीडियो डाली, कितने दिनों में आपको अच्छा रिस्पॉन्स आने लगा और ये बात आपके स्कूल में पहुँची, रिलेटिव्स में पहुँची, कैसे कैसे आपको uh, लोगों ने अप्रिशिएट किया या कॉम्प्लीमेंट्स दिए? मुझे अपनी इस जर्नी के बारे में बताओ।
जब मैंने वीडियो अपलोड किया था उसके फाइव दिन के बाद हमारे वन लाख रुपीस तक कलेक्ट हो चुके थे और ये हमने अपने फैमिली, फ्रेंड्स, रिलेटिव्स को भी भेजा था और उनको ये कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा लगा। तो उन्होंने सम अमाउंट उन्होंने हमें डोनेट किया और फिर स्कूल से भी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स था। मुझे मेरे स्कूल जोधामल पब्लिक स्कूल ने हमेशा बहुत सपोर्ट किया है और इस बारे भी उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया था।
आपके फ्रेंड्स का क्या रिएक्शन था? अभी आपने आपकी वजह से you know इतना बहुत ही अच्छा काम किया आपने अपनी सोसाइटी के लिए, ठीक है, क्योंकि जिनके पास बैंडविड्थ है वो भी नहीं करते हैं, आप इस सेवेंथ क्लास की बच्ची ने कर दिखाया। सो, अभी आप मतलब बिल्कुल मीडिया पे आ रहे हो, लोग आपको कॉल कर रहे हैं कि हमें जानना है, सो नेचुरली एक पॉपुलैरिटी हो जाती है। तो कैसा लग रहा है, फ्रेंड्स क्या बोल रहे हैं और कॉम्प्लीमेंट्स दे रहे हैं, और कैसा लग रहा है अंदर से कि you know आपने सोचा था मतलब कि मेरे मैं ऐसा इनिशिएटिव ले रही हूँ ये इतना सक्सेसफुल होगा, मतलब क्या था जब प्लान कर रहे थे?
Uh, मैंने ये डोनेशन बेसिकली इकट्ठा की थी क्योंकि जो लोग हैं जिनको ज़रूरत है सिर्फ uh, वो लोग जो हैं वो उसको यूज़ कर पाए अच्छे से। और मुझे नहीं uh, पता था कि ये इतना लार्ज स्केल पर जाएगा और uh, मैंने सिर्फ ये लोगों को देने के लिए डोनेशन किया था, मगर uh, मुझे अच्छा लग रहा है, मेरे फ्रेंड्स बहुत खुश हैं कि um, उनको भी मेरे से बहुत इंस्पिरेशन मिल रही है कि अगर मैं कुछ कर सकती हूँ तो मेरे फ्रेंड्स भी मेरे एज ग्रुप के ही हैं तो वो भी कुछ कर सकते हैं। तो उनको बहुत खुशी हुई और बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया और जिन लोगों को मैं हेल्प करना चाहती थी उनको भी हेल्प हो गई और जो मेरे कलीग्स हैं उनको भी इंस्पिरेशन मिली और हम अगर एक एक हम जोधामल के बच्चे, मेरे फ्रेंड्स, अगर हम एक एक ये चीज़ डोनेट करें तो जो लोग जिनको ज़रूरत है उनकी लाइफ कितनी अच्छी बन सकती है।
Uh, मैं आपसे आखिरी सवाल पूछना चाहती हूँ, जब आपके पास डोनेशन आई, फिर आप फाइनली जीएमसी गई, आपने वहाँ पे डोनेट किया, किसके साथ गई और कैसे डोनेट किया और उनका कैसा रिस्पॉन्स रहा? ओवरऑल जब पूरा प्रोसेस आपका कंप्लीट हुआ, अब आफ्टर मैथ फीलिंग आपको कैसी आती है?
मुझे बहुत ज़्यादा सेल्फ सेटिस्फैक्शन है because I live to give and मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा कि मैंने किसी को हेल्प किया और ये यहाँ पर मैं सिर्फ ख़त्म नहीं कर दूँगी, मैं ये हमेशा करूँगी। I will always give to the people who don't have the facilities we have. तो um, जब uh, हम uh, एक दिन हम जीएमसी गए थे, it was in February only, so we went to GMC Jammu, government medical college Jammu, and वहाँ के प्रिंसिपल ने हमें एड्रेस किया था और वहाँ पे जितने भी उनके स्टाफ मेंबर्स थे, जैसे कि जो सोशल और इमरजेंसी के जो डॉक्टर्स थे, उन्होंने यूटिलाइज़ करना था और जो वहाँ कर इम्पोर्टेंट डॉक्टर्स थे उनको हमने गैदर किया था और उनके साथ मैंने उनको चेक हैंड ओवर किया था।
आप अभी से ही इतनी यंग एज से ऐसा काम कर रही है, तो क्या है आपका गोल और एम बनने का? अभी से ही आपको है सोशल सर्विस करना है, फिलैंथ्रोपिस्ट बनना है, या क्या मतलब what do you want to become?
I really want to help the people who are in need and I will always keep doing this because मेरा एम है कि मैं उन लोगों को दे सकूं। अगर मुझे गॉड ने कुछ ऐसा दिया है जिससे जो मैं आग, आगे लोगों को दे सकती हूँ तो I am very happy in doing that. For example, if I earn hundred rupees, I am going to give the those who are in need thirty rupees. So my aim is to give as much as I can और मैं um, आगे भी ये कंटिन्यू करूँगी ताकि और लोगों को हेल्प हो सके।
ये सिर्फ इसी की उम्र के बच्चों के लिए एक इंस्पिरेशन नहीं है, लेकिन बड़े बुज़ुर्गों के लिए भी एक इंस्पिरेशन है कि कैसे इसी उम्र से और वो दिल होना कि मैं कमा रही हूँ और मैं लोगों के लिए कुछ कर रही हूँ। सो, बहुत ही हार्ट टचिंग स्टोरी है ये, एंड आई होप हम अक्सर ऐसा सोचते हैं कि इंडिविजुअल लेवल पे क्या ही कर सकते हैं, लेकिन कर सकते हैं। अगर ये छोटी बच्ची घर बैठ के, कमरे में बैठ के काइन मास्टर सॉफ्टवेयर डाउनलोड करके रातों रात एक लाख ग्यारह हज़ार जमा करके कोविड के दरमियान जो मार्जिनलाइज लोग हैं जो सड़कों पे चल रहे हैं उनकी मदद कर सकती है, तो हम भी डेफिनेटली कर सकते हैं। So thank you so much. कोई लास्ट मैसेज है आपका लोगों के लिए?
Yes, a message I would like to give is अगर मैं कुछ कर सकती हूँ तो आप भी कुछ कर सकते हो और हम एक साथ ये सब मिलकर कर सकते हैं और फिर लोगों की लाइफ बहुत बेटर बन सकती है। Thank you.